हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चेनल आएम प्रगती जोसी आज हम सुरू करने जा रहे हैं 15 प्रेगनेंसी फेक्स यू शुड नो की सीरीज का 5 एपिसोड तो इसमें हम जानेंगे कि मेजर हेल्थ प्रोब्लम इन प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी के दोरान 9 महिनों में मेजर ह क्या हो सकती है ठीक है दोस्तों तो यह मैं एपिसोड सुरू करूँ यह वीडियो सुरू करूँ इससे पहले एंसी के फर्स्ट एपिसोड में जो किशन पुट अप किया था उसका आंसर लगबग सभी ने सही ही दिया था परन्तु उन में से जो लकी विनहर है उनका नाम है पिंकी सबल वे अपना गिफ्ट जो उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बोक्स है वहाँ पे जो वाटस अप नंबर दिये गए हैं उन पर कॉंटेक्ट करके अपना गिफ्ट कलेक्ट कर सकते हैं ठीक है तो अब अपन इस वीडियो का जो टोपिक है मेजर हेल्थ प्रोब्लम इन प्रेगनसी वो शुरू करते हैं मेजर हेल्थ प्रोब्लम में जो फरस्ट आती है वह है हाई ब्लड पेसर और प्री एकलेमसिया जो ये कंडिशन आपको अरली जो स्टेज होती है उसमें समझ में नहीं आती आपको कुछ पता नहीं चलता कि आपका जो ब्लड पेसर है वह बढ़ चुका है इसलिए आपको एंसी के दोरान वीजिट करना होता है और उस टाइम पर डॉक्टर्स और नर्से आपका ब्लड पेसर चेक करते हैं और ब्लड पेसर चेक करने के दोरान यदि बढ़ा हुआ पाया जाता है और उसी के साथ आपके जो यूरीन टेस्ट है उसमें प्रोटीन के मात्रा पाई जाती है तो आपका कंफर्म हो जाता है कि आप प्री एकलेंसिया की स्टेज में हो और आपको मेडिकेशन की जरूरत है जो लेट साइन और सिम्टम्स है जो आपको पता चलते हैं धीरे धीरे ये प्री एकलेंसिया के कंडिशन ज्यादा होती जाती है तो आपको पता चलने लग जाता है कि आपके साथ में कुछ अबनॉर्मल हो रहा है तो उसमें जो फर्स आता है वह है हेडिक आपक जो चेस्ट है वहाँ पेंड शुरू होता है आपको चेस्ट के नीचे आपको रिब्स के नीचे पेंड महसूस होता है और जो मोस्ट कोमन साइन है इस प्री एकलेंसिया का वह है आपके जो फेस है फीट है और हैंस है वहाँ पर अचानक से सूजन आ जाती है यदि अचानक 器 condition अब इसी के साथ साथ आपको यह जाना भी जरूरी है कि आपका नॉर्मल ब्ल devient कितना होता है ठीक है दोस्तों यह एक जड़नलनोलिज की बात है क्योंकि सभी को यह पता हो नाची कि आपका ब्ल्ट प्रिश प्रिश नोर्मल कितना होता यह नंडफ गदती टू तो होता है सीस्टोलिक और एक होता शुटाले स्नाउग वशानी कि दाइस्टोलीक ब्लॉड प्रिश होता है उसको अपर लि मिट में लिख यह ईस ते उपर की तरफ लिख फफ जीई और जो शुक। होता है उसको नीचे लिखते हैं 80 mm of Hg तो इसको जो नोर्मल भाषा में ब्लड प्रेशर लेते हैं 122.80 mm of Hg होता है परन्तु जो systolic blood pressure है उसकी लिमिट है मतलब systolic blood pressure की limit 92 120 mm of Hg के बीच में नोर्मल मानी गयी है और जो yl photography उसकी लिमिड 6 280 mmHg के बीच में normal माने गई ए तो आपका normal blood pressure कितना हुआ kosiос 91 20 mmHg अपर लिमिड से ले कर ढे स्रौट ह ås की लीमिड next जो major health problem है pregnancy में बेए है य। प्लैसेंटा प्रीविया आप इसका मतलब क्या होता है कि जो प्रले सेंटा है एक पार्ट होता है वो किसमें ग्रो करता है जो गर्बास में करता है और वह आपके और आपके बच्चे के बीच में एक कड़ी होती है उसके द्वारा ही nutrition oxygen वह बच्चे तक पहुचता है प्लेसेंटा ग्रो करती है गर्बासे की दिवार के अंदर और यह है प्लेसेंटा साधारणते तो गर्बासे के जो उपर का पार्ट है वहां पर अटेज होती है परन्तु किसी कारणवस यानि अबनॉर्मल कंडिशन में यह है यूट्रेस के गर्बासे के जो मुह है उसमें यदि अटेज हो जाए उसके पास पास या थोड़ा सा भी उसको ढख ले उसके मुह को और अटेज हो जाए तो इस कंडिशन को कहते हैं प्लेसेंटा प्रीविया और यह कंडिशन खतरनाक होती है यह कंडिशन आपको कब पता चलती है जब आप ANC के दोरान वी आठे महिने में दूबारा सोनोग्राफी करवाने की सलाह देते हैं क्योंकि आठे महिने तक लगभग दस में से नो महिलाओं में प्लेसेंटा घूम के उपर वाले यूट्रेस के पार्ट में अटेच हो सकती है इसलिए इस स्केन में यह देखा जाता है कि प्लेसेंटा की प दिलेवरी की सलाह दी जाती है यह हुआ ब्लेसेंटा प्रीविया को पहले ही जानने का तरीका एंसी के दोरान सोनोग्राफी करवा के आप इस कंडिशन को जान सकते हैं छटे महिने के बाद में बिना कोई दर्द के विजाइनल ब्लीडिंग हो रही है और उस ब्लड का कलर बहुत ही ब्राइट रेड है यानि सुर्ख लाल है और या तो वह थोड़ी हो या ज्यादा हो इससे कोई मतलब नहीं है पर ब्लीडिंग हो रही है तो आपको दुरंत डॉक्टर के पास जाके सलाह लेनी है और यह है ब्लीडिंग कोंट्रेक्शन के साथ होती है मतलब आपक कैसे इस कंडिशन से बचना है एक तो हुआ सोनोग्राफिक करवा के एंसी के दोरान और एक हुआ इसके लक्षनों को जानके ठीक है दोस्तों थर्ड जो मेजर हेल्थ प्रोब्लम आती है प्रेग्नेंसी के दोरान वह है वेजाइनल ब्लीडिंग यह दी नो महिनों के दोरा कभी भी वेजाइना से ब्लीडिंग हो रही है तो आपको तूरंट डोक्टर के पास जाकर सलाल लेनी है ठीक है दोस्तों नेक्ट जो फोर्थ नंबर पर मेजर हेल्थ प्रोब्लम आती है वह है और स्किन का कलर है और जो आखों के वाइटनेस का कलर है वह है यल्लो सुरू ह होने लग जाता है और इस कंडिशन में आपको तूरंट डोक्टर की सला लेनी है फिफ्त जो मेजर हेल्थ प्रोब्लम इन प्रेगनेंसी है वह है डीप फैंट छॉंबोसिस अभी एक मेडिकल तर्म है इसको आप साधरन बसा में कैसे समझ सकते हो कि आपकी जो लेग्स है य ốngर diu और जया तो यह कंडिशन काफी खतरना को जाती है जब यह रुदिर का ठकका लंक्स में पहुंच जाता है और इसको कहते है P 야, आप परम्दिकल की पींडिलीन यह का प्यंडिलियां वो का लंक्स में चला गया और यह कशन कर रहान सकते है और जब आप पैर को सीधा करते हो तो आपको काफी दर्द हो रहा है ठीक है तो आपको जरूर दोक्तर की सला लेनी है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक क्यूचन पूछने वाली हूँ और वह यह है कि एक व्यक्ति का नोर्मल ब्लड पेशर कितना होता है इस क्यू की नहीं होगा उसका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो या आने वाले अपने किसी भी वीडियो में अनाउंस करूंगी यह हुई प्रेग्नेंसी के दोरान मेजर हेल्थ प्रोब्लम की कुछ जानकारी और यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं लाइक करें शेर करें कमेंट करें थेंक यू कीप पाचिंग है विन आइस दो